इस वीडियो में हम जानेंगे पीडबुल वर्षयंस रॉट्वैलर के बारे में औरीजीन पीडबुल कुटो की नसल सबसे पहले इंग्लेंड में पैदा हुई थी बाद में इस नसल के कुटो को अमेरिका ले जाया गया था और अमेरिका से ये नसल पूरे विश्व में प्रसिद्ध हो गई पीडबुल डॉक्स, बुल डॉक्स डॉक्स का क्रोस ब्रीड है रॉट्विलर डॉक्स का ओरिजिन जर्मनी से है कौन से देशों में इन डॉक्स को बैंड किया गया है बेहद आक्रमक पीडबुल प्रजाती के इन कुटों को जर्मनी, डेन्मार्क, स्पेन, ग्रेट बिर्टेन, आयरलेंड, रोमानिया, कैनेडा, इटली और फ्रांस में बैंड किया गया है जबकि रॉक्वेलर को इकवड़ोर में बैंड किया गया है और भारत के भी कई शेरों में इन कुटों को पालने पर बैंड लगा हुआ है हाइट, पीडबुल डॉक्स की हाइट 17 तू 19 इंचेस के बीच में होती है और रॉक्वेलर की हाइट 24 तू 27 इंचेस तक होती है वेट, पीडबुल डॉक्ट का वेट 16 केजी तू 27 केजी तक होता है और रॉक्वेलर का वेट 50 केजी तू 60 केजी के बीच में होता है नेचर, पीडबुल ये एक गुसेल और आक्रामक ब्रीड मानी जाती है इसे एक शिकारी कुता भी कह सकते है ये अपने शेत्र में किसी दूसरे वेक्ती को देखते ही आक्रामक और हमलावर हो जाते है जबकि रॉक्वेलर एक बुद्धिमान और बहादूर ब्रीड है और साथी शारिरी कृप से ये एक मजबुत डॉक्वेलर है ज़रूर बताए ऐसी ही अमेजिंग जानकारी पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें